प्राणपूर प्रखंट शेत्र से एक बेहत दर्दनाक मामला सामने आया है दरसल गौरीपूर पंचाइत के शाहनगर गाउं में आज एक फूस के घर में आचानक आग लग गई आग लगी कि इस घटा में लाखो रुपय की समपत्ती जलकर खाक हो गई पताय जाता है कि ये घटना गाउं की मीडा खातु नामक महिला के घर में हुई है जिससे उसका पूरा घर चुल गया घटना रात के समय हुई ये आग रसोई के चुले से फैली जिसके बाद देखते ही देखते पूरा घर उसकी चपेट में आ गया जब घर वालों को आग लगी की जानकारी मिली तो वे बाहर निकले और शोर मचाने लगे जिसके बाद ग्रामनों ने मौके पर पहुँच कर उस पर काबू पाया फैंड़ घर जब ग्रामनों पाद जाल गिया तब गॉंबला को ला करें तब गॉंबला कभूता है अनास थे गार में आप दाना धान ड़केते हैं गरमा दस पूंटालू जल गिया बाकरी था घर में बक्सा था सब पैसा का और युसी मता सब कुछ गरत सई का ले सके गुम इकला का मुखा नहीं मिला घर में गटना में घर में रखा सारा सामान जल कर राख हो गया वही एक बक्री भी जुलस गई मीना खातुन के घर में नौ बज़े अचानक खाना बाराने के समय में आग लगी और उनका बक्री भक्री थाई उजल गई है और सब समान सब जल गया है उनका पती का नाम शिख मजीद है वह बाहर में रहते हैं लाकों के सब पती जरी है इनका पीडिक परिवार अब दानी दानी को मोहताज हो गया है मीना खातुन का परिवार काफी गरीब है उसका पती शिख मजीद बाहर में रहकर मज़दूरी करते हैं ऐसे में परिवार को उम्मीद है कि सरकारी अस्तर पर भी उन्हें मदद मिले भगत सीन, टाइम्स न्यूज, प्रान पूर